मिशनरी हमेंसे अधिक लोग इस शब्द से परिक्षित है विशेश रूप से भारत में जितने भी खेलिशियां है वे इस शब्द को आसानी से बूल नहीं सकते हैं क्योंकि सबी खेलिशियों के नीव केवल मिशनरियों के द्वारा ही स्तापित की गई है कौन है एक मिशनरी एक मिशनरी वो है जिसे एक मिशन के लिए यानि एक मिशनरी कारिय के लिए बहार बेचा जाता है हाँ हमारा परमेश्वर और उधार करता जिनकी हम आरादना करते हैं वो एक मिशनरी है जिनने उनके पिता ने एक मिशन के लिए यानि एक कार्य के लिए बेजा जो मानो जाती को चुडाने के लिए बाद में येश्यु मसीबी इस चुटकारा के संदेश को प्रचार करने के लिए अपने चेलों को मिशनरियों के रूप में दुनिया भर बेजा वैसे हमारे बारत में आने वाला पहला मिशनरी तोमा है जिससे डिदुमुस भी कह जाता है वो येशुम मसी के बारा चेलों में एक है येशुम मसी के पुनरतान के बाद वो यरिशलेम से दक्षन भारत आया लगबग 52 AD में केरला जो दक्षन भारत में एक राज्य है वहां पर पहुंचा वहां उसने सुसमाचार का प्रचार किया और कहीं लोगों को बप्तिस्मा भी धिया उन्होंने केरला में साथ स्थानों पर कलिशिया स्थापित किया इन जगों में मिश्नरी तोमा ने अपना कलिशिया को स्थापित किया कैरला में सेवकाई के दस साल पूरा करने के बाद वो मैलापूर आया जो तमल्नाडु में है मैलापूर में भी वो वही काम कर रहा था जैसे वो कैरला में किया अपने सेवा के माद्यम से एक महान बीड ने इश्यु मसीप पर विश्वास करने लगा एक बड़ी बीड के परिवर्तन को देखकर उस समय के रूडिवादी लोगों और उनके दुश्मनों ने लोगों को कौने के डर से उसे मारने के लिए योजना बनाई वो अपने दुश्मनों से भाग कर एक पर्वत की एक गुफा में चिप गया जिससे लिटल माउंट कह जाता है उनके दुश्मनों ने उनको नहीं चोड़ा एक बड़ी क्रोध के साथ उनको पीचा किया फिर एक दिन लगबग 72 AD में वो अपना दुश्मनों के द्वारा एक जगा पर शहिद हो गया था जिससे आज सेंट तामोस माउंट के रूप में माना जाता है दोस्तों मेरे तमलनाड के लोग जो मेरे पूरवच थे उन्होंने पहला मिशनरी तोमा को मार डाला जो परमेश्वर की सूसमाचार को भारत ले आया पवित्र शास्तर बैबल कहता है जब तक गेहूं का एक दाना पृत्वी में गिर कर मर नहीं जाता तब तक वो अकेला रहता है पर जब वो मर जाता है तो वो अंगिनी दानों को जनम देता है उसी तरप पीचली सदी से कहीं कलिशिया और ईश्व मसी को पीचे करने वाले पैदा हुएं जहां मिशनरी तोमा ने परमेशुर के सुसमाचार के लिए अपना जीवन को त्याग दिया शुरू में मिशनरी तोमा ईश्व मसी के पुनरतान पर विश्वास नहीं किया पर तोमा को विश्वास दिलाने के लिए ही ईश्व मसी अपने चेलों के बीच में दुबारा प्रगट हुआ दोस्तों मैं ये कहना चाहता हूँ कि ईश्व मसी दूसरी बार ना केवल तोमा के लिए पर भारत के लिए ही डिकाई दिया परमेश्व ने भारत से इतना प्यार किया कि उसने अपने चेलों में से एक चेला को हमारा भारत को बेजा हाम प्रियों परमेश्व हमारे भारत को याद किया हमारे भारत वासियों को प्यार किया आईए हम भी उस महान परमेश्व को याद करें प्यार करें